नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम vigyan से संबंधित कुछ प्रश्नों को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो हम यहाँ पर जिन प्रश्नों को डिस्कस करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी मूल भौतिक राशि है, ठीक है, हमें बताना है कि मूल भौतिक राशि कौन सी है। ऑप्शन जो ए है हमारा वह है बल, ऑप्शन जो बी है वह है वेग, ऑप्शन जो सी है वह है विद्युत धारा और ऑप्शन डी है वह है कार्य। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी विद्युत धारा, यानी विद्युत धारा जो है वह मूल भौतिक राशि है। आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में कुछ अतिरिक्त जानकारी है कि जो लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, विद्युत धारा और ज्योति तीव्रता और पदार्थ का परिमाण, ये जो है यह सात मूल भौतिक राशियां हैं। ठीक है, कौन कौन है? लंबाई, द्रव्यमान, ठीक है, तीसरी है ताप, चौथी है समय और ताप, पांचवी है विद्युत धारा, छठवीं है ज्योति तीव्रता और सातवीं जो है वह है पदार्थ का परिमाण। ठीक है, तो यह सात जो हैं यह सात भौतिक राशियां हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि शक्ति का मात्रक क्या है। ठीक है, शक्ति का मात्रक हमें बताना है। ऑप्शन ए है हर्ट्ज, ऑप्शन बी है वोल्ट, ऑप्शन सी है watt और ऑप्शन डी है न्यूट्रॉन। तो इसका जो सही है आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी watt, यानी शक्ति का जो मात्रक है वह है watt. आगे बढ़ेंगे कि भौतिकी में शक्ति या विद्युत शक्ति वह दर है जिस पर कोई कार्य किया जा सकता है या जो ऊर्जा होती है वह संचरित होती है। शक्ति का एसआई जो मात्रक है वह watt होता है और watt को ही हम jule प्रति सेकंड के नाम से भी जानते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि कार्य का मात्रक क्या है। ठीक है, हमें कार्य का मात्रक बताना है। ऑप्शन ए है jule, ऑप्शन बी है न्यूट्रॉन, ऑप्शन सी है watt और ऑप्शन डी है डायन। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए jule, यानी कार्य का जो मात्रक है वह है jule. आगे बढ़ते हैं कि जब किसी वस्तु पर बल लगाकर विस्थापन उत्पन्न किया जाता है तो जो बल द्वारा किया गया कार्य है तथा बल की दिशा में विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है। कार्य एक अदिश राशि है और इसका जो मात्रक है वह है न्यूटन मीटर, जिसको हम jule के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो यह तो कार्य की परिभाषा हो गई थी कि जब किसी वस्तु पर अगर हम विस्थापन उत्पन्न करें तो जो बल द्वारा किया गया कार्य है और बल तथा बल की दिशा में विस्थापन का जो गुणनफल होगा वह कार्य के बराबर होगा।
आगे बढ़ते हैं कि prakash varsh की इकाई है। ठीक है, हमें बताना है कि प्रकाश, prakash varsh जो है वह किसकी इकाई है। ऑप्शन ए है दूरी की, ऑप्शन बी है समय की, ऑप्शन सी है आयु की और ऑप्शन डी है प्रकाश की तीव्रता की। तो जो prakash varsh होता है, यह prakash varsh जो मात्रक होता है वह होता है दूरी का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं कि जो prakash varsh होता है इसकी डेफिनेशन क्या है। तो प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी को एक prakash varsh कहते हैं। ठीक है, और एक prakash varsh किसके बराबर होता है? तो यह 9.46 मल्टीप्लाई 10 की power 15 मीटर के बराबर होता है एक prakash varsh. आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि एक horse power में कितने watt होते हैं। ठीक है, हमें बताना है कि जो वन एच पी यानी एक horse power जो होता है उसमें कितने watt होते हैं। ऑप्शन जो ए है 1000, ऑप्शन बी है 750, ऑप्शन सी है 746 और ऑप्शन डी है 748। तो इसका जो सही आंसर है वह है 746, यानी एक horse power में 746 watt होते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगला इसमें जो है जानकारी है कि किसी कर्ता द्वारा कार्य करने की दर को उसकी शक्ति या सामर्थ्य कहते हैं। शक्ति का जो मात्रक है वह jule प्रति सेकंड होता है और इसी को हम watt कहते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं कि जो पास्कल है, पास्कल किसकी इकाई है। ठीक है, यानी पास्कल जो है किसकी इकाई है ये हमें बताना है। ऑप्शन जो हमारा ए है वह है आर्द्रता की, ऑप्शन जो हमारा बी है वह है दाब की, ऑप्शन जो हमारा सी है वह है वर्षा की और ऑप्शन जो हमारा डी है वह है तापमान की। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वह है दाब की, यानी दाब की जो इकाई होती है वह होती है पास्कल। आगे बढ़ते हैं कि किसी तल के इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को हम दाब कहते हैं। ठीक है, कोई भी तल है तो उसकी जो इकाई क्षेत्रफल पर जो बल लगेगा उसे हम कहेंगे दाब। और दाब क्या है, एक अदिश राशि है। ठीक है, इसमें कोई दिशा नहीं होती है। और दाब का जो मात्रक है वह न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है, जिसे हम पास्कल कहते हैं। ठीक है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को ही हम यहाँ पर पास्कल के नाम से जानते हैं। आगे बढ़ेंगे कि पारिस्थितिक दबाव की इकाई क्या है। ठीक है, जो पारिस्थितिक दबाव है इसकी जो इकाई क्या है। ऑप्शन ए है बार, ऑप्शन बी है नॉट, ऑप्शन सी है jule और ऑप्शन डी है ओम। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वह है बार, यानी जो पारिस्थितिक दबाव होता है इसकी जो इकाई है यह होती है बार। आगे बढ़ते हैं कि जो वायुमंडलीय दाब का गैर एसआई मात्रक है जिसको हम बार के नाम से जानते हैं और जो 10 की power 15 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर के समतुल्य होता है और इसके एसआई मात्रक में पास्कल द्वारा परिभाषित किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी एक अदिश राशि है? ठीक है, हमें बताना है कि कौन सी यह एक अदिश राशि है। ऑप्शन ए है बल, ऑप्शन बी है दाब, ऑप्शन सी है वेग और ऑप्शन डी है त्वरण। तो इसका जो सही आंसर है वह है दाब, यानी जो दाब है यह एक अदिश राशि है, जबकि जो बल है, वेग है और त्वरण, ये तीनों कैसी हैं? ये सदिश राशियां हैं। ठीक है, तो इनकी डेफिनेशन दी गई है कि वे राशियां जिनको व्यक्त करने के लिए दिशा एवं परिमाण दोनों की जरूरत होती है उसे सदिश राशि कहते हैं। इसके उदाहरण भी दिए गए हैं, जैसे कि बल, वेग, विस्थापन, त्वरण, संवेग आदि। ये क्या है? ये सदिश राशियां हैं। और जिन राशियों को केवल व्यक्त करने के लिए जो केवल परिमाण की आवश्यकता होती है उन्हें क्या कहते हैं? अदिश राशियां कहते हैं, जैसे कि आयतन हुआ, दाब हुआ, चाल हुई और दूरी हुई। ठीक है, अगला प्रश्न है कि Quesek में क्या मापा जाता है। हमें बताना है कि जो Quesek होता है इसमें किसको मापा जाता है, ये हमें बताना है। ऑप्शन ए है कि जल की शुद्धता, ऑप्शन बी है कि जल की गहराई, ऑप्शन सी है जल का बहाव और ऑप्शन डी है जल की मात्रता। तो जो जल का बहाव होता है इसको हम Quesek में मापते हैं, यानी इसका जो सही आंसर होगा वह होगा सी नंबर वाला। ठीक है, तो जल प्रवाह की दर को मापने के लिए क्यूबिक फीट प्रति सेकंड, जिसको हम Quesek के नाम से जानते हैं, का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन वायुमंडल के ओजोन परत की मोटाई नापने वाली इकाई है। ठीक है, वायुमंडल के ओजोन परत की जो मोटाई नापने की इकाई है वो हमें बताना है। ऑप्शन ए है नॉट, ऑप्शन बी है डॉब्सन, ऑप्शन सी है पॉइज और ऑप्शन डी है मैक्सवेल। तो इसका जो सही आंसर है वह है डॉब्सन, यानी जो ओजोन परत की मोटाई है ये नापी जाती है डॉब्सन में। ठीक है, तो वायुमंडल में ओजोन परत की मोटाई डॉब्सन में मापी जाती है। एक डॉब्सन इकाई मानक ताप और दाब पर 10 माइक्रोमीटर ओजोन परत को व्यक्त करती है। ठीक है, एक डॉब्सन इकाई 2.69 मल्टीप्लाई टेन की power 20 ओजोन अणु प्रति वर्ग मीटर के समतुल्य होती है। थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।